जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं Majorly Right. दोस्तों अफ्रीका चलते हैं, East Africa एक छोटा सा देश है Djibouti. Djibouti एक इस्लामी देश है और उस इस्लामिक देश में जो तकरीबन चौरानबे परसेंट जो पॉपुलेशन है, चौरानबे प्रतिशत पॉपुलेशन है वो मुसलमान है और छह परसेंट लगभग ईसाई है। बहुत छोटा सा देश है। वहां पे China का बेस है, वहां पे इंडिया का बेस है और वहां पे यूके का भी मिलिट्री बेस है। China का सबसे बड़ा बेस है और उनकी 40 टू 45 परसेंट जो लोन्स हैं Djibouti के वो चीन ने दे रखे हैं। चीन ने 2000 से ज़्यादा सैनिक वहां पे डाल रखे हैं और चीन Djibouti को कंट्रोल करता है। ये एक इस्लामिक देश है, ये इस्लामिक देश है, ये वाली बात आप मत भूलिएगा। अब मैं आपको बताता हूं स्टोरी क्या हुई। दोस्तों Tim Loughton साहब एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं यूके के, ब्रितानिया के, ये पहुंच गए Djibouti. इनकी मीटिंग थी वहां पे जो एम्बेसडर है, ब्रिटिश एम्बेसडर, उसके साथ, और कुछ इनका काम होगा। तो साहब Tim Loughton साहब की फ्लाइट लैंड करी, ये गए इमिग्रेशन में। तो इमिग्रेशन में उनसे पूछता आपका नाम क्या है, Tim Loughton, क्यों आया, मेरा कुछ काम है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। फिर पूछा कि आप क्या करते हैं, तो बोला कि मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं। जैसे ही बोला मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं, वहां पे पुलिस आ गई और इसको पकड़ के कोने में ले गई और वहां पे इसको बैठा दिया कमरे में और बोला कि तुम अंदर नहीं जा सकते, तुम अंदर जा ही नहीं सकते। और दोस्तों इसको सात घंटे तक इससे पूछताछ हुई, परेशान हुआ या फिर इसको फ्लाइट में पकड़ के वापस भेज दिया। अब ये बड़ा हैरान, बड़ा परेशान कि भाईजान मुझे क्यों परेशान, मैंने मैं तुम्हारे लिए कोई नुकसान करने थोड़ा ना आया हूं, मैं नुकसान करने थोड़ा आया हूं तुम्हारा, मैं तो अपना काम करने के लिए आया हूं, मुझे क्यों तुम नहीं आने दे रहे, जबकि मेरे पास वीजा, वैलिड वीजा है, मैं आ सकता हूं यहां पे, तो आपकी परमिशन लेकर आया हूं, आप मुझे क्यों वापस डालो। पता लगा कि भैया कुछ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे यूके के जिन्होंने बहुत पहले China के खिलाफ आवाज उठाई थी, और वो आवाज क्या थी कि China वीगर मुसलमानों के खिलाफ काम करता है, China वीगर मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद करता है। 1.5 मिलियन यानी कि 15 लाख वीगर मुसलमानों को उसने जेल में डाल रखा है, टॉर्चर करता है, कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में डाला है, वीगर जेनोसाइड वहां पे हो रहा है, और कई सारी चीजें इन लोगों ने बोली। China ने बोला ठीक है बेटा, अभी तुम कह लो हमारे बारे में, तुम कुछ कह रहे हो, जो कह रहे हो कह लो, उसके बाद हमारी बैटिंग आएगी। सबसे पहले China ने क्या गेम करा उसको बताने से पहले भैया मैं आपको बता दूं कि कौन कौन लोग, Conservative Party leader Duncan Smith, MP Tom Tugendhat, MP Nus Ghani, Helena Kennedy, ये leader of the Labour Party हैं, Neil O'Brien, head of the Conservative Policy Board and China Research Group officer, David Alton ये हैं, और Tim Loughton, ये member of inter parliamentary alliance, inter parliamentary alliance on China.
ठीक है जी। अब Tim Loughton साहब ने समझाया कि मैं यहां पे शांतिप्रिय आदमी हूं, मैं तो अपने काम से आया हूं। उन्होंने एक नहीं सुनी, पूछा क्यों आए हो, कैसा है, तुम बुरे आदमी हो, गंदे आदमी हो। उसको सात घंटे के बाद पैकअप करा, बोला गेट आउट, वो वापस चला गया। अब इसको यह पता लगा है कि साहब क्योंकि चीन के खिलाफ मैंने अपना मुंह खोला था, यह चीन का बदला था। चीन कंट्रोल करता है। चीन कैसे कंट्रोल करता है? Djibouti. Djibouti इतना सा है भाई, इतना सा है Djibouti. जब आपको कभी बाथरूम जाना होता है ना तो स्कूल में बच्चे नहीं कहते सर प्लीज, ये इसका भी यही है Djibouti, इतना छोटा है। और ये है बिल्कुल ईस्ट की ओर, यानी कि अफ्रीका के पूरब की ओर, राइट। और बड़ा स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट जगह है Djibouti. अब स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट जगह है Djibouti, तो भाई वहां पे China ने दे पैसे दे पैसे दे पैसे दे पैसे, पूरा का पूरा वहां पे China ने अपना मैटर कर रखा है। और वहां पे अपने फौजी भी वहां पे डाल रखे हैं दो हज़ार से ज्यादा, जैसे मैंने आपको बताया। अब दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि Djibouti एक मुस्लिम मुल्क है, संवैधानिक तौर पे मुस्लिम मुल्क है। Islam is the religion of the state, Islam जो है वो रिलीजन ऑफ the state है। अब अगर Islam religion of the state है Djibouti का, तो Djibouti को मुसलमानों के अधिकार के बारे में बात करनी चाहिए, ऐसा लॉजिकल लगता है, ऐसा समझ में आता है कि भाई खुद को अगर कोई इस्लामिक स्टेट बोले या बोले कि साहब हम मुसलमानों के लिए हैं और हमारा संविधान भी इस्लामिक है, तो मुसलमानों के हक पे आवाज़ उठाएंगे। लेकिन यहां पे क्या हुआ कि ये बिल्कुल, ये तो निकले पाकिस्तानी। पाकिस्तानी कैसे निकले? ये सिर्फ Islam को एक एटीएम मशीन की तरह यूज करते हैं कि Islam का कार्ड डाला, बोला अस्सी भी मुसलमान थे तुसी भी मुसलमान, नीचे से कैश निकला, जेब में डाला, कार्ड डाला वॉलेट में, आउट। यही काम Djibouti ने करा। Djibouti ने बोला कि ठीक है, हमारे 94% मुसलमान हैं, हम चाहते हैं शरिया नाफिज हो, हम चाहते हैं कि इस्लामिक देश अच्छी तरीके से बने, ये सब ठीक है, लेकिन यार पैसे फिर पैसे होते हैं। Islam डॉलर से बड़ा थोड़ा है, डॉलर सबसे बड़ा है, डॉलर दुनिया का मजहब है। ये पैगाम दिया है Djibouti ने दुनिया भर को। और ये जो अंग्रेज थे वो मुसलमानों के लिए आवाज उठा रहे थे। भाई साहब ये ये आप समझ रहे हैं पैतरा, ये जो अंग्रेज जिनको बैन कर दिया है और जो जिन्होंने China के खिलाफ जो लड़ गए थे, ये किसके खिलाफ आवाज उठा रहे थे? ये China के खिलाफ आवाज उठा रहे थे। क्यों? क्योंकि इन्होंने बोला था कि China मुसलमानों को टॉर्चर कर रहा है। तो इनको ऐसा लगा कि भाई जब China मुसलमानों को टॉर्चर कर रहा है और हम इनके, इनके लिए आवाज उठाएंगे, जो कि इनको करना भी चाहिए, तो फिर क्या होगा? फिर यह होगा कि बाकी सारे मुसलमान देश बोलेंगे हाँ ठीक है, आप अच्छे लोग हैं, आप हमारे लोगों के लिए यानी कि मुसलमानों के लिए आवाज उठा रहे हैं, तो ये बात होगी। पर वो बात हुई नहीं, क्योंकि China ने बोला कि यार ये सब देखो मजहब वजहब सब बेकार की बातें, तुम पैसे गिनो यार, जो सूटकेस में पैसे दिए भाई तुम पैसे गिनो, बात आगे बढ़ाओ। तो उन्होंने बात आगे बढ़ा दी। तो दोस्तों ये स्टोरी हुई है Djibouti में। अब मैं थोड़ा सा यूके के बारे में भी आपको बताता हूं।
आज की तारीख में China एक फ़ोन कॉल करता है, फ़ोन कॉल नहीं भी करता है, China के पास इतने पैसे आ गए और China फ़ोन उठा के या सिर्फ इशारों में यह कह सकता है कि इस बंदे का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आएगा ना, इस देश का, इस देश का कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आएगा, निकालना वहीं से, निकालना वहीं से। ऐसे उसको ट्रीट करा जैसे वो कोई चोर उचक्का होगा, कोई स्मगलर होगा, कोई ड्रग एडिक्ट होगा, कोई क्रिमिनल होगा। वहीं से एयरपोर्ट से ही डिपोर्ट कर दिया। आप सोचो, एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को यूके के, कैन यू इमेजिन, ये China के कहने पे कर दिया। तो भैया यूके वालों, ये तुम्हारी भी गलती है। तुम्हारी गलती इसलिए है, एक तो तुम्हें एक बात समझनी पड़ेगी क्लियरली, ठीक है जी, तुमने China में कितनी मैन्युफैक्चरिंग डाल रखी है पहले ये समझाओ। तुम्हारी कौन कौन सी कंपनियां हैं जो कि China में मैन्युफैक्चर करती हैं, कौन कौन सी कंपनियां हैं जिन्होंने बोला है कि सस्ता माल मिल जाएगा China से बनवा के दुनिया भर में बेचो अपने प्रॉफिट के लिए। इज्जत कोई चीज़ होती कि नहीं होती कि सब बेच खाई तुम लोगों ने कन्वीनियंस के लिए कि सस्ती वॉशिंग मशीन मिल जाएगी, सस्ता माइक्रोवेव मिल जाएगा, सस्ती मोटरसाइकिल, सस्ती कार, सस्ता अंडरवेयर, सस्ती बनियान, सस्ता तौलिया, सस्ती कंघी, लिपस्टिक, काजल। ओ भाई क्या कर रहे हो तुम अंग्रेजों? आज तुम्हारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को कल तुम्हारा प्रधानमंत्री आएगा उसको जलील कर देंगे। तुम्हारा प्रधानमंत्री बोलेगा I want to visit Djibouti, उसको वहीं से मना कर देंगे, भाई साहब आना मत, पता लगा बेइज्जती करके तुम्हें वापस भेज दिया। तो मैं ये चाहता हूं कि थोड़ा सा मुस्लिम देश इसके बारे में सोचें। मैं वीगर मुसलमानों से बात करता हूं दोस्तों, हैं दो चार पांच मेरी टच में, खासतौर से यूएस में रहते हैं, कुछ एक आध यूके में है, लेकिन mostly they are in the US. मैं उनसे बात करता हूं, उसका सबसे बड़ा रोना पता है क्या है वीगर मुसलमानों का? सबसे बड़ा उनका रोना यह है कि जो हमारे मुसलमान देश हैं वही हमें सपोर्ट नहीं करते, और जो हमें एक्चुअल सपोर्ट कर रहे हैं वो नॉन मुस्लिम कंट्रीज हैं। कह रहा वो देश हमें सपोर्ट कर रहे हैं जो कि ईसाई हैं, वो हमें सपोर्ट कर रहे हैं। और सत्तावन के सत्तावन मुल्क जो हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन के, oic बनाया इसलिए कि मुसलमानों के हक के बारे में आवाज उठाई जाए, oic बनाया इसलिए। और उनका यह कहना है कि ये सत्तावन के सत्तावन मुल्क जो हैं वो तो बिल्कुल भी हमें सपोर्ट नहीं करते, वो बात अलग है, कहते हैं और मुसलमान भी हमें सपोर्ट नहीं करते। कोई मुस्लिम कंट्री में, जैसे फिलिस्तीन के लिए बड़ा वो गाना नहीं सुना कि दिल धक धक करने लगा, फिलिस्तीन के लिए सारे मुसलमानों का और मुसलमान मुल्कों का दिल धक धक करता है, लेकिन वीगर मुसलमानों के लिए ना किसी का दिल धड़कता है, ना उनके बारे में कोई बोलता है, ना उनके बारे में कोई बातचीत करता है। और यही वीगर मुसलमानों का सबसे बड़ा रोना है। वो कहते हैं यार हमने क्या गुनाह कर दिया, हमने ऐसा क्या कर दिया। एक बंदा बता रहा था किसी उसमें कि यार मेरे मेरे नेफ्यू को बता रहा था, पता नहीं चाचा भतीजा जो भी होगा, वो भतीजा भांजा जो भी होगा, कह रहा है उसका बच्चा था आई थिंक दो तीन साल का या चार साल का लड़का होगा, उससे बोला तेरा नाम क्या, उसने बोला मोहम्मद, कहता जेल में जा।
उसका नाम मोहम्मद था, उसको जेल में डाल दिया। वो बच्चा अगर तीन चार साल का है, उसने क्या गुनाह कर दिया होगा तीन चार साल में यार, उसको पता ही नहीं दुनिया में। उस बच्चे को यही नहीं पता वो मुसलमान है यार, वो तो बहुत छोटा है, उसको तो कुछ नहीं पता, मासूम होते हैं बच्चे। उसको जेल में डाल दिया। और पूरी मुस्लिम दुनिया, चलो देशों के, मैं कहता हूं देशों के मफाद होते हैं, बिजनेस डीलिंग्स होती हैं China के साथ, लेकिन भाई मुस्लिम कंट्रीज में 99.9% मुस्लिम्स वो भी सपोर्ट नहीं करते यार, वो भी सपोर्ट नहीं करते, कह रहा है ठीक है। तो सारे लोग Islam की बात तो करेंगे, Islam की बात करेंगे, फिलिस्तीन के लिए बोलेंगे हम अपनी जान दे देंगे, अपना सर कटा देंगे, ये सब डायलॉग बाजी बड़ी बड़ी होगी, करना किसी ने कुछ नहीं है। और जहां पे आती है बात चीन की, तो djibouti जैसा सबको बन जाना है कि चुप, मुंह मत खोल लेना वरना चीन को गुस्सा आ जाएगा।